हेलो फ्रेंड्स मैं अनामी का मेरी कीचिन में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स आज भी मकर शक्रांती एस पेसल तिल गुड की तिलकुट लेकर आए हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये ठंडी के सीजन में तो वैसे भी फायदे मन है तो फ्रेंड्स इस रेश्पी को आप लाष्ट तक देखिए और ज़रू ठ्राय के जिएगा तो चलिए हम मकर शक्रांती एस पेसल तिलकुट बनाना शुरू करते हैं तिलकुट बनाने के लिए हमने जो इंग्रिदियेश दिया है वो है 200 ग्राम शफेद तिल जिसे हमने साफ कर लिया है 1.500 गुर को हमने छूटी छूटी टुक्रे में तोड लिया है और हम एक चमच घी यूज करेंगे तो अब हम गैस के तरफ चलते हैं गैस पे हम एक कडाही रखे हैं अब हम गैस को आम कर लेंगे और कडाही को अच्छे से गरम होने देंगे कडाही गरम हो चुपा है अब हम उसमें तील को डाल देंगे और इसे मेडियम फ्लेम पे 4-5 मिनद तक हम सेख लेंगे याने कि इसमें से एक चटकने की आवाज आने लगी तब हम इसे निकालेंगे तील को हमने medium flame पे 4 मिनट तक भूना है तील से एक चटकने की आवाज आ रही है थोड़ा सा color भी change हो गया है तो हमें जादा नहीं तो पूनना है इस stage पे हमें gas को बंद कर देना है अब हम इसे एक दुसरे प्लेट में निकाल लेंगे इससे क्या होगा ये जल्दी ठंधा हो जाएगा तो हम इसे दुसरे प्लेट में निकाल लेंगे और इसी कडाही में हम चाचनी बनाएंगे तो हम इसमें एक चमच घी डालेंगे और थोड़ा सा घी हम बचा लेंगे घी मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें गुर को डाल देंगे तो यहां पे हमने गुर को छोटा छोटा तोड़ लिया है इससे क्या होता है सब गुर एक साथ में पिखलता है अगर गुर बढ़ा रहेगा तो चाशनी बढ़ाबर थैयार नहीं होती है तो हम इसे एकदम लोग फ्लेम पे तीन से चार मिनट में पिखला लेंगे तो गुर अपना पिखलना चालू कर दिया है जो बड़ा साइज वाला गुर है उसे हम इस पेचुला से दबा दबा के तोड लेंगे तो ऐसे यह बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाता है श्लो फ्लेम पे हमने तीन मिनट तक गुर को पिखलाया तो आप ध्यान से देखिए गुर के जो टुकड़े है वो शारे मेल्ट हो गए है अब हम गैस का फ्लेम मेडियम कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे फिर हम चास्नी चेक करेंगे हमें कंट्नियू चलाते रहना है मिल्ट होने के बाद गुर पियंदी बे लगने का चांस रहता है तो हम चलाते हुगे चाशनी तयार करेंगे मिल्ट होने के बाद हमने गुर को तीन मिनट तक ही पकाया है तो आप ध्यान से देखिए ये कितना जाग बन गया है चास्नी का कलर चेंज हो गया है और ऐसे हम कड़के देखेंगे कड़ाही से गुर अपना अलग होनी लगा है अब हम चाशनी को चेक करेंगे तो हम एक कटोड़ी में पानी लेंगे और एस टेचुला से इसमें हम थोड़ाशा ड्रॉप डालेंगे तो अब ध्यान से देखिए ये अपना drop जो है बिल्कुल जम के उपड़ आ गया तो ये चाशनी अपनी तयार हो चुकी है अब हम इस stage पे भूना हुआ तील डाल देंगे और गैस के flame को हम आउफ कर लेंगे तील को हम अच्छे से चाशनी के साथ मिक्स करेंगे तो ध्यान से देखिए जितना हमने गूर का चाशनी बनाया था उसमें तील अच्छे से मिक्स हो चुका है इसमें इलाइसी पॉडर ड्राइफ फ्रूट्स डाला जाता है लेकिन हमें नेचुरल गूर का ही फ्लेवर बसंद है तो मैं यहां पे नहीं डाल रही है अब हम क्या करेंगे एक कटोरी लेंगे और इसे घी से ग्रीस करेंगे तो ऐसे हम कटोरी को ग्रीस कर लेंगे एक कटोरी में डालते जाएंगे और इसे फिर हम बेलन से उसको किलकुट का सेप देंगे और हम एक बेलन लेंगे इसके पिछे वाले हीसे को भी घीस से ग्रीस कर लेंगे और इससे हम अपनी चिक्की को ऐसे उट देंगे अब हम इसे ठंड़ा होने के लिए छोड़ देंगे और दुसरी कटोरी हम ऐसे ही ग्रीस कर लेंगे ताशनी में तील डालने के बाद ये प्रोचेस हमें बहुत ही जल्दी जल्दी करना है नहीं तो गूर के जमने के बाद हम करेंगे तो गूर जम जाता है तो करना मुश्किल हो जाता है हमने दुसरी कटोरी में भी तील गूर ले लिया है अब हम इसके भी तिलकुट बनाएंगे इसी तरह हम थोड़ा-थोड़ा तिलगुड लेंगे और बेलन से इसे तिलकुट का सेफ दे देंगे यह बहुत ही आसानी से बन जाता है तो हमें इसे बेलन से ऐसे कटोडी में एक सेफ दे देना है अब हम इसे निकालेंगे तो इसे हम प्लेट में उलग देंगे यह अचानी से निकल जाता है तो अब ध्यान से देखिए कितनी बढ़ियां अपनी थिलकुट तैयार हुई है अब हम दुसरी कटोरी को भी ऐसे ही करेंगे बेलन की मदद से और उसे ऐसे कटोरी का सेफ देंगे हमने तिलकुट का सेफ दे दिया अब इसे हम कटोरी से निकाल लेंगे तो आप ध्यान से देखिए कितनी अच्छी तिलकुट तैयार हुई है ने ऐसे ही हम और ही कटोरी का तैयार करेंगे तो अब ध्यान से देखिए तील गुर से तील कुट बनकर तयार है इसे आप बड़ी आसानी से बना शकते हैं और एक खाने में तो बहुत ही टेश्टी होता है तो फ्रेंड्स अगर आज की मेरी ये रेश्पी आपको पसंत आए तो मेरे चैनल को लाइक केजिए परना मत भूली धन्यवाद